नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करेंगे संविधान की अनुसूची यानी Schedules के बारे में। कितने हैं हमारे पास? बारह Schedules हैं। वैसे हमारे संविधान में कितने Schedules हैं? बारह हैं। अच्छा, पहले कितने हुआ करते थे जब भारत आज़ाद हुआ था, जब संविधान हमारे देश में इंट्रोड्यूस किया गया था, जब इंट्रोड्यूस किया गया था उस वक्त आठ हुआ करते थे। क्लियर? एक तो ये बात होगी। अब इन बारह Schedules के अंदर क्या-क्या बातें बोली गई हैं, क्या-क्या संविधान संशोधन हुए हैं, क्या-क्या चीज़ें हमें याद रखनी है, वो सारी चीज़ें जो हैं वो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। ये जो है वो फिफ्थ वीडियो है। इससे पहले वाली जो चार वीडियोस हैं उनकी पीडीएफ और इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इनकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और आपने पिछली वाली वीडियोस नहीं देखी हैं, ये जो चार वीडियोस हैं ये नहीं देखी हैं, तो एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है जीके फ्रॉम लूसेंट या पॉलिटी फ्रॉम लूसेंट करके, आप वहां से इन वीडियोस को कवर कर सकते हैं। हमने बेसिक से चीज़ों को समझा है कि संविधान के जो निर्माण के टाइम में जो ब्रिटिश यहाँ पर राज किया करते थे देश के अंदर, तो उन्होंने कैसे संविधान को लिखा था, या फिर कहें कि उन्होंने जैसे प्रक्रिया अपनाई थी। हमारा संविधान तो इतिहास से रिलेटेड है ना, तो जैसे उन्होंने नियम अपनाए थे भारत में राज करने के लिए, इतिहास का क्या इम्पैक्ट था भारत के संविधान के ऊपर, तो वहाँ से हमने चीज़ें सीखी थी। अच्छा, इससे पिछले वाली वीडियोज़ के अंदर हमने जो है थर्ड, सेकंड, फर्स्ट, उसके अंदर हमने भारतीय संविधान सभा हो गई, भारतीय संविधान का इतिहास हो गया, या भारतीय प्रस्तावना हो गई, तो इन चीज़ों को हमने वहाँ पर भी देखा है कि प्रस्तावना क्या होती है, कब उसके अंदर संशोधन किया गया था, कैसे संशोधन किया गया था, ये वाली चीज़ें भी हमने वहाँ देखी। तो बहुत सारी चीज़ें हम वहाँ कवर कर चुके हैं अपनी पिछली वीडियोज़ में। हम फिफ्थ वीडियो के अंदर भारतीय संविधान की अनुसूची को देखने वाले हैं। एक बार जो है इसको हम काट देते हैं, ये वाली ट्वेंटी एट है यहाँ पर, ट्वेंटी नाइन नहीं है, ये सात नहीं, यहाँ पर अपितु आठ हैं। ये चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। क्लियर यहाँ पे। अब देखिए प्रथम अनुसूची, मैं क्या कह देता हूँ कि आ बारह अपने पास अनुसूची है जैसे मैंने कहा था। अब प्रथम यानी जो बारह है उस बारह में से जो पहली अनुसूची है, फर्स्ट स्केड्यूल है, उसमें क्या लिखा गया है, क्या बातें हैं उसके अंदर। देखिए उसके अंदर जो बातें हैं वो ये कि इसमें भारतीय संघ, जिसमें भारतीय संघ के घटक राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों का उल्लेख है, यानी भारत में जो राज्य हैं और भारत में जो यूनियन टेरिटरीज हैं उनके बारे में यहाँ पर प्रथम अनुसूची में लिखा गया है। क्लियर। हम जब आर्टिकल पे आएंगे ना, आर्टिकल एक से लेकर चार तक, इसके अंदर बोला जाता है ना कि आर्टिकल एक से लेके भाई भारत जो है वो राज्यों का संघ है। सेकंड आर्टिकल में हम क्या करते हैं कि आ, दो राज्यों को मिला सकते हैं या फिर भारत में कोई राज्य शामिल करना चाहिए तो यहाँ शामिल कर सकते हैं। थर्ड के अंदर थोड़ी और फ्लेक्सिबिलिटी दी जाती है कि राज्यों के नए निर्माण, उनकी सीमाओं में कम करना, ज़्यादा करना, नाम चेंज करना, ये सब चीज़ें इसमें आती हैं।
चौथा आर्टिकल जो इनको पार्लियामेंट को पावर प्रोवाइड करवाई जाती है, इसके अकॉर्डिंग जो है वो मतलब जो यहाँ पर संशोधन किए जाते हैं। तो ये चारों आर्टिकल हम जब आने वाली वीडियोस के अंदर उनको कवर करने वाले हैं। अब यहाँ पर इनके बारे में कहाँ लिखा गया है? प्रथम अनुसूची में, कि भाई कैसे कैसे हम जो है वो राज्य हैं उनके अंदर कैसे थोड़ा उनको कम करेंगे, उनकी सीमा को कम करेंगे, उनको कैसे बढ़ाएंगे, दो राज्यों को कैसे मिलाना है, या फिर दो राज्य एक राज्य है उसको कैसे डिवाइड करना है। तो ये सारी चीज़ें हम जो है वो प्रथम अनुसूची में देखते हैं। क्लियर हो गया। तो प्रथम अनुसूची क्या आती है? इसमें भारत के राज्य के संघ, यानी पूछा जाए कि आपसे कि प्रथम अनुसूची क्या है, कि इसके अंदर भारत के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश यानी जो यूनियन टेरिटरीज है उनका उल्लेख किया गया है। क्लियर। अब एक नोट जो आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कि संविधान संशोधन हुआ था सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन जो संविधान संशोधन था जिसके अंदर दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा दिया गया था। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसके ऊपर कि भाई दिल्ली को कौन से संविधान संशोधन के अकॉर्डिंग राजधानी का दर्जा दे दिया गया था, वो है सिक्सटी नाइन्थ। ओके, अब आते हैं, फर्स्ट हो गया हमारे सामने सेकंड अनुसूची के ऊपर। देखिए सेकंड अनुसूची में क्या है, जो हमारे भारत के अंदर जो आप बड़े-बड़े पदाधिकारियों पर देखते हैं, जैसे प्रेसिडेंट हो गए, गवर्नर हो गए, लोकसभा के अध्यक्ष हो गए, स्पीकर हो गए, लोकसभा के उपाध्यक्ष हो गए, ऐसी राज्यसभा के सभापति हो गए, राज्यसभा के उपसभापति हो गए, जो विधानसभा है विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष हो गए, और कहीं कहीं देश, कहीं कहीं राज्यों के अंदर जहां विधान परिषद है वहां पर उन विधान परिषद के जो सभापति हैं या फिर उपसभापति हैं, और जो हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, वहां पर जो न्यायाधीश हैं और जो भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक हैं, इन सबको जो वेतन है, भत्ते हैं, पेंशन है, वो कैसे मिलेगी, इनके बारे में जो चर्चा है वो सेकंड अनुसूची में की गई है। क्लियर। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं चीज़ें। पूछा जाता है कि कि भी भारतीय जो भारत के जो प्रेसिडेंट हैं उनको जो वेतन, भत्ते, पेंशन दी जाती है, इसका उल्लेख कौन सी अनुसूची में, तो द्वितीय अनुसूची आपका आंसर होना चाहिए। क्लियर। तो ये सब चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। गवर्नर, लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सारी चीज़ें आपको उंगलियों पे नोट, मतलब कि एक होता है ना फिंगर टिप्स पे, ये चीज़ें होनी चाहिए आपको। ओके, तो ये हो गया हमारे सामने दो, दो हमने अनुसूची कर ली है, अब बाकी बची हैं दस, अब एक एक करके इनको निपटा लेते हैं। चलिए थर्ड अनुसूची में आते हैं। थर्ड अनुसूची क्या है कि अभी जो आपने देखा कि पेंशन, पेंशन मिलना, वेतन मिलना, तो ये सब चीज़ें जो है वो थर्ड सेकंड अनुसूची में आ जाती है। थर्ड अनुसूची में ये आते हैं कि जो मंत्री होते हैं, जो मिनिस्टर होते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट हो गया, हाई कोर्ट हो गए, इनके जो न्यायाधीश होते हैं, जब ये पद ग्रहण करते हैं तो उस समय ये शपथ लेते हैं। उस शपथ का उल्लेख है थर्ड अनुसूची के अंदर। ठीक है, अपनी गद्दी पर बैठने से पहले, अपना पद ग्रहण करने करने से पहले जो शपथ ली जाती है उस शपथ का उल्लेख आता है थर्ड अनुसूची के अंदर।
अब चौथी अनुसूची में क्या आता है सर? देखिए चौथी अनुसूची में आता है कि जो विभिन्न राज्य और संघ शासित जो प्रदेश हैं, जो क्षेत्र हैं, यानी जो स्टेट हो गए और जो यूनियन टेरिटरीज हो गई, अब इनका प्रतिनिधित्व देखिए हमारे पार्लियामेंट में दो वो हैं, लोकसभा और दो सदन है ना, लोकसभा और राज्यसभा। अब स्टेट और यूनियन टेरिटरी का राज्यसभा में कितना प्रतिनिधित्व होना चाहिए भैया? एक फल मैं, मैं कहता हूँ कि हरियाणा, ठीक है, हरियाणा होगी फॉर एग्जांपल, या राजस्थान होगी, तो भाई हरियाणा का राज्य राज्यसभा में कितने बंदे जाएंगे या फिर बंदे तो नहीं कहने जी कितने मंत्री जाएंगे, तो ये जो है उनको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ही बोला जाता है, ठीक है ना। जो राज्यसभा में जाते हैं उनको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ही बोला जाता है। तो हरियाणा की तरफ से राज्यसभा में कितने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जाएंगे ये डिसाइड किया हुआ होता है चौथी अनुसूची में। या फिर जितने भी हमारे देश के अंदर राज्य हैं उसमें से उनके जो कितने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट राज्यसभा के अंदर बैठेंगे, तो ये जो सीट है वो डिवाइड की हुई होती है थर्ड फोर्थ अनुसूची के अंदर। क्लियर हो गया। ऐसे ही यूनियन टेरिटरीज में भी किया जाता है। ओके, तो ये होता है फोर्थ अनुसूची। फिफ्थ अनुसूची में क्या आता है? फिफ्थ अनुसूची में आता है जो विभिन्न अनुसूचित क्षेत्र हो गए, अनुसूचित जनजाति हो गई, वहां पर प्रशासन और नियंत्रण कैसे किया जाएगा इसके बारे में उल्लेख हमें फिफ्थ अनुसूची में मिलता है। क्लियर। तो हमारे सामने फर्स्ट अनुसूची होगी जिसके अंदर बताया गया कि भारत जो है वो इसके राज्य और जो यूनियन टेरिटरीज हैं इनके बारे में उल्लेख किया गया है। सेकंड अनुसूची में हमें क्या बताया गया है कि जितने भी हमारे महत्वपूर्ण पदाधिकारियों पे, जैसे प्रेसिडेंट हो गए, उप वाइस प्रेसिडेंट हो गए, राष्ट्र जो राज्यसभा के अध्यक्ष हो गए, उपाध्यक्ष हो गए, लोकसभा के अध्यक्ष हो गए, उपाध्यक्ष हो गए, ऐसे ही हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हो गए, गवर्नर हो गए, तो इनकी जो वेतन है, भत्ते हैं, पेंशन है, वो सेकंड सूची से सेकंड सूची के अंदर, मतलब कि सेकंड अनुसूची यानी सेकंड स्केड्यूल के अंदर इनका उल्लेख किया गया है। थर्ड के अंदर हमने जैसे देखा, जैसे जो मिनिस्टर हैं, जो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं, जब ये अपनी पद पर जाते हैं तो पद ग्रहण करने से पहले जो इनकी इनके द्वारा शपथ ली जाती है उसका उल्लेख थर्ड अनुसूची में है। फोर्थ अनुसूची में क्या है? फोर्थ अनुसूची में यह है कि भाई जो स्टेट है, जो यूनियन टेरिटरीज हैं, उनका जो प्रतिनिधित्व राज्यसभा में कितना होगा वो रेशो डिवाइड किया होता है, वो उसका उल्लेख इस फोर्थ अनुसूची में मिलता है। फिफ्थ अनुसूची में क्या है, जो हमारे देश में अनुसूचित क्षेत्र हैं, अनुसूचित जनजाति हैं, वहां पर प्रशासन और कंट्रोल कैसे किया जाएगा उसका उल्लेख फिफ्थ अनुसूची में मिलता है। तो पांच हो जाती हैं हमारे सामने और बचती कितनी है, सात। क्लियर। आगे चलते हैं, बाकी इन सातों को भी देख लेते हैं। अब सिक्स सिक्स्थ स्केड्यूल में आते हैं। देखिए काफ़ी टाइम ये चर्चा में रहा है सिक्स्थ स्केड्यूल। अभी जैसे लद्दाख को यूनियन टेरिटरी जो है उसको कहा कि हमें भी एक ऑटोनॉमस एक काउंसिल प्रोवाइड करवा दो, हमें भी ये जो मेघालय त्रिपुरा है इनके अकॉर्डिंग यहाँ पर ऑटोनॉमस, क्योंकि यहाँ पर ऑटोनॉमस जो काउंसिल प्रोवाइड की हुई है, ये यहाँ पर अपना खुद का प्रशासन चलाते हैं। फॉर एग्जांपल खुद का प्रशासन कैसे होता है कि देखिए अगर यहाँ पर मिजोरम है, मिजोरम में जो भी जनजाति हैं, त्रिपुरा, मेघालय, जो भी जनजाति हैं, वो अपने लिए अपना कानून खुद बनाती हैं। अगर वहाँ के राज्य में, जैसे मिजोरम में कोई राज्य ने वहाँ पर कोई नियम बनाया, कोई कानून बनाया, तो वो कानून लागू होगा नहीं होगा उस क्षेत्र में जहाँ पर जनजाति हैं, तो वहाँ पर उस जनजाति से पूछा जाता है, पूछा जाता है, कुछ बदलाव किए जाते हैं, तब वहां पर वो कानून लागू किया जाता है। तो इतनी ज़्यादा पावर होती है जो ऑटोनॉमस काउंसिल होती है उनको। तो ये लद्दाख ने भी बोला था कि हमें भी जो है वो पावर दो इतनी, हमें भी, क्या क्या हम भी बहुत ज़्यादा जन, हमारे यहाँ पर लद्दाख के अंदर भी जनजाति क्षेत्र है। तो ये बात अभी चल रही है। खैर अब बात करें छठी अनुसूची में क्या आता है। छठी अनुसूची में जो असम है, मेघालय है, त्रिपुरा है, मिजोरम है, जो इन राज्यों में जो जनजाति क्षेत्र है वहां पर प्रशासन कैसे होगा, तो उनको कुछ स्पेशल पावर दी गई है। ये जो स्पेशल पावर है हम आर्टिकल के अंदर भी पढ़ेंगे, उनका प्रावधान किया गया है इसमें। क्लियर। देखिए फिफ्थ अनुसूची, फिफ्थ अनुसूची में क्या था, फिफ्थ अनुसूची में था अनुसूचित जाति, अनुसूचित अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित जनजाति, इनका प्रशासन और कंट्रोल कैसे होगा, वो फिफ्थ है। छठी में अलग आ जाते हैं, जो हमारी सेवन सिस्टर्स उनके नाम से जो क्षेत्र जाने जाते हैं ना, वहां पर इनके लिए कुछ प्रावधान किए गए हैं। तो ये ध्यान रखना, सेवन तो नहीं है लेकिन यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है आपके सामने असम हो गया, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम हो गया, ये चीजें ध्यान रखनी है। अब सातवीं अनुसूची में क्या आते हैं, देखिए सातवीं अनुसूची में ये हमने जब इतिहास के बारे में हम पढ़ भी रहे थे तब हमने आप लोगों को बताया था कि जब अंग्रेजों ने भारत पे शासन करने के लिए तो वहां पर प्रांतों में कुछ द्वैत सत्तात्मक चीजें चला दी थी कि भाई दो चीजें तरीके से होगा, एक प्रांत पे होगा, एक केंद्र लेवल पे होगा। तो वैसे ही कुछ था कि भाई यहाँ पर जो है हम देखते हैं ना कि भारत है, ठीक है, ये हम मैं कहूँ ये भारत हो गया, तो ये भारत हो गया, तो भारत में यहाँ पर भारत का खुद का तो अपना एक संघ हो गया। अब यहाँ पर जो ये जो स्टेट होते हैं यहाँ पर ये जो है अपने अंडर भी कुछ पावर रखते हैं, तो यहाँ पर जो है इनके पावर डिस्ट्रीब्यूशन की हुई है। अब पावर डिस्ट्रीब्यूशन कैसे की गई है, तो तीन अनुसूची बनाई, तीन सूची बनाई गई है। तीन सूची में एक है संघ सूची, एक है राज्य सूची और एक है समवर्ती सूची। संघ सूची यानी सेंटर का आता है। सेंटर में क्या किया गया है कि सेंटर के पास कुछ पावर है। जैसे पावर क्या है भाई, देश की प्रतिरक्षा यानी देश का रक्षा करना, विदेशी मामले हो गए, युद्ध होगी, शांति होगी, रेल, डाक, तार, मुद्रा, बैंकिंग यानी जो आरबीआई है, करेंसी को छापने का काम हो गया, परमाणु शक्ति होगी। ये जो विषय हैं पहले तो 97 थे, लेकिन अभी कितने 100 है। 100 जो विषय हैं उनके ऊपर जो कानून है वो सेंटर बनाएगा। क्लियर, वो कौन बनाएगा, वो सेंटर बनाएगा। अब राज्यों के पास भी पावर दी है, क्योंकि हमारा जो जो हम संविधान देखते हैं या फिर हम हमारे देश को देखते हैं, वहां पर क्या है, फेडरलिज्म भी तो चलता है ना।
क्वाशी फेडरल ही चलता हूँ, मतलब क्या होता है कि यहाँ पर राज्यों को भी तो पावर दी गई है कि भी आप अपना प्रशासन अपने अकॉर्डिंग चला लीजिए। वहां पर जैसे हमने तो यहाँ पर मिजोरम में जनजातियों को इतना ज़्यादा पावर दे रखी है, वहां पर ऑटोनोमस काउंसिल बना रखी है, वो खुद के लिए अपना कानून बना लेते हैं। यहाँ पर राज्यों को भी इतनी पावर दी गई है कि आप अपने लिए कानून बना लीजिए। तो अपने लिए कानून बना लीजिए, वो कितने कानून होंगे या फिर कितने क्षेत्र होंगे जिनके ऊपर कानून बनाए जाए, तो उनका प्रावधान यहाँ पर लिखा गया है राज्य सूची। पहले जब था ये 66 विषय थे जिनके ऊपर राज्य कानून बनाते थे, लेकिन अभी 61 हो गए, कुछ निकाल लिए गए हैं। अच्छा, इनमें कौन कौन से हैं? देखिए, इनमें जैसे पुलिस हो गया, इसमें जैसे शांति व्यवस्था होगी, जेल होगी, स्थानीय शासन हो गया, कृषि हो गया, जन स्वास्थ्य हो गया, राज्य के अंदर होने वाले व्यापार, न्याय विभाग, इनके ऊपर जो है कानून कौन बनाता है? इनके ऊपर कानून जो है वो खुद राज्य बनाता है। क्लियर यहाँ पे? तो ये होता है हमारे सामने संघ सूची और राज्य सूची। संघ में कौन आता है? सेंटर आता है, सेंटर कानून बनाता है। राज्य में कौन आता है? इसमें राज्य कानून बनाता है। राज्य के लिए कानून कितने विषय दे रखे हैं? इकसठ दे रखे हैं। पहले कितने थे? सिक्सटी सिक्सटी सिक्स थे। अच्छा, संघ यानी केंद्र के लिए पूछा जाए तो केंद्र के लिए अभी कितने हैं? हंड्रेड है। पहले कितने थे? नाइन्टी सेवन थे। क्लियर हुआ? अब आगे चलते हैं हम। ये हो गए हमारे सामने संघ और राज्य वाली। एक आती है समवर्ती सूची। समवर्ती सूची ऐसा है कि जिनके ऊपर राज्य और केंद्र दोनों ही कानून बना सकते हैं, दोनों ही सरकारें जो है वो कानून बना सकती हैं। अब फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ पर जैसे आर्थिक नियोजन है, यहाँ पर जैसे शिक्षा है, मैं शिक्षा को ही ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर शिक्षा है, शिक्षा के ऊपर जो है वो केंद्र भी कानून बना सकती है, केंद्र भी कानून बना सकती है और राज्य भी, राज्य सरकार भी कानून बना सकती है। फॉर एग्जाम्पल ऐसा समझो कि केंद्र ने भी इसके ऊपर कुछ कानून बना दिया और राज्य ने भी इसके ऊपर कानून बना दिया, दोनों ने कानून बना दिए। अब लागू किसका होगा ये बात आती है, तो लागू होता है केंद्र का, क्योंकि केंद्र सबसे पावरफुल इसमें दिखाया गया है, तो केंद्र का ही यहाँ पर कानून जो है वो इस शिक्षा के ऊपर लागू होगा, राज्य का नहीं होगा। बना दोनों ही सकते हैं, अलग अलग विषय होंगे तो अलग अलग हो जाएगा, उसमें कोई टेंशन नहीं। लेकिन अगर सेम विषय आ जाता है, सेम सब्जेक्ट आ जाता है, अगर उसके ऊपर दोनों ने बना दिए तो लागू किसका होगा? केंद्र का हो जाएगा। पहले इसके अंदर जब लागू हुआ था तो 47 विषय थे, लेकिन अभी कितने हैं? 52 विषय हैं। जैसे आपके सामने दीवानी और फौजदारी कानून की प्रक्रिया हो गई, विवाह और तलाक हो गई, शिक्षा और आर्थिक नियोजन हो गई, बिजली, समाचार पत्र, श्रमिक संघ, वन, और भी चीज़ें आ जाती हैं। क्लियर? अब ये जो नोट लिखा गया है इसको आपको ध्यान में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्लियर? क्योंकि अब ये इसके ऊपर भी लागू होती हैं। अब वो उसको मिला लिया गया है 5 अगस्त 2019 को, जिसे बाइफरकेट यानी दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया था जम्मू कश्मीर को, जिसमें जम्मू कश्मीर में यूनियन टेरिटरी विद लेजिस्लेचर यानी विधानसभा होगी, यानी वहाँ पर मुख्यमंत्री चुना जाएगा, और लद्दाख जो है वो यूनियन टेरिटरी विदाउट लेजिस्लेचर यानी वहाँ पर कोई भी विधानसभा नहीं होगी, वहाँ मुख्यमंत्री नहीं होगा। तो वहाँ पर ये जो चीज़ें हैं वो डिवाइड कर दी गई थी 2019 5 अगस्त को। तो अभी ये जो चीज़ें हैं वो सब पे लागू हैं, ध्यान रखना। एट्थ अनुसूची पे आते हैं।
एट्थ अनुसूची में क्या है कि इसमें 22 भाषाओं का उल्लेख है। अभी पूछा जाता है कि भारत में कितनी भाषाएं राष्ट्रीय, मतलब कितनी भाषाओं को शामिल किया गया है संविधान के अंदर, तो आपका आंसर होता है 22। एट्थ अनुसूची में स्टार्टिंग में कितनी मूल रूप से 14 भाषाएं थी। फिर क्या हुआ, 1967 आता है। 1967 में 21वां संशोधन किया जाता है। 21वें संशोधन के अंदर सिंधी को मिला लिया जाता है आठवीं अनुसूची में, राष्ट्रीय भाषा का दर्जा दे दिया जाता है। फिर 1992 आते हैं। 1992 में थर्टी सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट हो किया जाता है, जिसमें कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को संविधान अपना उसको राष्ट्रीय भाषाओं का दर्जा दे दिया जाता है। फिर 2003 आता है। 2003 में नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट होता है, जिसमें मैथिली, संथाली, डोगरी, बोडो को आठवीं अनुसूची में शामिल कर लिया जाता है। तो ये होगी हमारे सामने आठ अनुसूची। अब तक हमने आठ अनुसूची कर ली है, बच गई हैं चार। तो ये आठ अनुसूची जो थी वो स्टार्टिंग में ही, मतलब कि जब संविधान जो था बना था तब आठ ही अनुसूची थी उस वक्त। ये जो बारह अनुसूची जो चार जोड़ी गई हैं बाद में जोड़ी गई हैं। अब हम जो जोड़ी गई हैं उनके बारे में पढ़ने वाले हैं। अब आते हैं नाइन्थ अनुसूची के ऊपर। नाइन्थ अनुसूची जो है वो कब जोड़ी गई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में पहला संविधान संशोधन किया गया था। देखिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रथम संविधान संशोधन कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन में, उसके द्वारा इसको जोड़ा गया था। भाई क्या हुआ था इसके अंदर, कितनी जरूरत थी, क्या जरूरत थी भाई इसको जोड़ा गया। देखिए इसके अंदर क्या था, जमींदारी को खत्म करने के लिए जमींदारी उन्मूलन कानून लाया गया था। भाई इसमें क्या हुआ कि आपको पता है कि जो ज़मीन जो थी जमींदारों के पास काफ़ी ज़्यादा थी, तो सरकार ये चाहती थी कि इतनी ज़मीन जो है वो लिमिट लिमिट कर दी गई थी कि भाई एक इंसान के पास इससे ज़्यादा ज़मीन नहीं होनी चाहिए। उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए जमींदारी कानून लाया गया था। अब वहाँ पर क्या था, इसके अंदर अगर राज्य कोई संपत्ति ले रहा है, अगर राज्य कोई संपत्ति ले रहा है किसी से, विधियों का उल्लेख किया गया है भाई कैसे ले सकता है, अगर ले रहा है तो वहां पर आप कोर्ट में जाके उस चीज को चुनौती नहीं दे सकते हो कि भाई मुझसे मेरी संपत्ति ले ली है, क्योंकि इसको अनुसूची नाइन्थ अनुसूची में डाल दिया गया है और बोल दिया गया ये कानून है और राज्य चाहे तो यहाँ पर संपत्ति ले सकता है और इसको न्यायालय में चुनौती नहीं दे सकते। तो ये था, ये जब लागू हुआ था तब की बात है। वर्तमान में इसके अंदर 284 अधिनियम है, इतना ध्यान रखना। अब यहां पर हुआ, लेकिन क्या होता है, ग्यारह नवंबर, ग्यारह जनवरी, ग्यारह जनवरी 2007 को एक केस होता है, आई आर, आई आर एक नाम था, I R equal कोयल, कोयल, कोयलो, कोयलो, शायद, शायद मैं इनका नहीं सही से नाम ले रहा हूँ, कोयलो, कोयलो ऐसे कुछ करके इनका एक केस हुआ था, ठीक है, I R Coelho शायद, आ, अभी मेरे दिमाग से आ, मतलब स्किप हो रहा है, यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो रही है, तो I R Coelho शायद ऐसे ही था। तो यहाँ पर ये थे इनके, इन्होंने ये जो मामला था इन्हीं के नाम से, ये I R Coelho case के नाम से प्रसिद्ध हुआ था। तो यहाँ पर क्या हुआ, 11 जनवरी 2007 को संविधान बेंच ने यह निर्णय दिया कि भाई आप ये बोल दो कि कोई चीज आपने अनुसूची नौवीं में डाल दी और उसको उसको जो न्यायालय में नहीं ले जाया जा सकता, ऐसा नहीं चलेगा भाई। उस चीज को भी न्यायालय में ले जाया जा सकता है अगर वो आपके फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन करते हैं। फंडामेंटल राइट्स का अगर वो उल्लंघन करते हैं तब आप न्यायालय में जा सकते हैं, उस चीज को चुनौती दे सकते हैं। तो यहाँ पर ये 11 जनवरी 2007 को संविधान पीठ ने ये बात बोल दी थी। क्लियर यहाँ पे। अब आगे चलते हैं, दसवीं अनुसूची आती है। दसवीं अनुसूची में बावनवां संविधान संशोधन किया गया 1985 में, इसके अकॉर्डिंग इसको जोड़ा गया था। इसमें था दल बदल संबंधित प्रावधान, एंटी डिफेक्शन लॉ जिसको बोलते हैं। अब इसमें क्या हुआ भाई, इसमें ये हुआ, फॉर एग्जाम्पल ए कोई बंदा है, इसने इलेक्शन जीता कांग्रेस की टिकट पे, ठीक है, कांग्रेस की टिकट पे इसने इलेक्शन जीता। अब इलेक्शन जीतने के बाद कांग्रेस वालों ने कहा कि भैया हम आपको मंत्री नहीं बनाएंगे, तो इसको बड़ा अजीब लगा यार, कहते यार मैंने मेहनत की नहीं बनाएंगे, तो ये बीजेपी में चला गया। तो ये बीजेपी में चला गया भाई, बीजेपी में, क्योंकि बीजेपी बोला कि आप हमारे पास आ जाइए, हम आपको मंत्री बन, मंत्री बना देंगे, तो ये बीजेपी में चला गया भाई। अब ये क्या होता है कि भाई कांग्रेस ने कहा कि यार तुम टिकट तो हमारे, मतलब कि तुम जीते हो हमारी टिकट के ऊपर, तुम तो हमारा निशान लेके लड़े थे, तुम तो हमारा निशान लेके लड़े थे, तो निर्दलीय थोड़ने था, तो ऐसे थोड़ा चलेगा, कल को तो फिर कोई और नाराज होके चला जाएगा कहीं और दूसरी पार्टी में। ये कहीं पर भी हो सकता है, बीजेपी में हो सकता है, कोई बी ए बंदा होगा वो कांग्रेस में आना चाहेगा। ऐसे जो था ना कि दल बदल संबंधित, यही तो था, दल बदल लिया उन्हें, तो दल बदल इसका नाम पड़ा था, दल बदल से संबंधित ये प्रावधान थे। तो इसको एंटी डिफेक्शन कर दिया गया कि आप जाकर दिखाओ, जैसे ही आप जाओगे आपको हटा दिया जाएगा, मतलब आप एमएलए ही या एमपी ही नहीं रहोगे यहाँ पे। तो ये बात है, ये था दल बदल संविधान संबंधित कानून, ठीक है। कब जोड़ा गया था? दसवीं अनुसूची में बावनवें संविधान संशोधन द्वारा 1985 में इसको जोड़ा गया था। अब आगे चलते हैं इलेवेंथ अनुसूची। इलेवेंथ अनुसूची क्या थी? देखिए संविधान सभा में संविधान सभा क्या, संविधान में सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट होता है 1993 में। देखिए दो अमेंडमेंट है, आपको ध्यान रखना है, सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी सेवेंटी फोर कब होते हैं? 1993 में ही होते हैं दोनों के दोनों, ठीक है। अब क्या किया जाता है 73 में ये किया जाता है कि पंचायत राज की संस्था को कार्य करने के लिए यहाँ पर पंचायती राज जोड़ा गया था। ऐसा समझो पंचायत को यहाँ पर इंक्लूड कर दिया गया था और उनके लिए 29 जो है विषय प्रदान किए गए हैं यहाँ पर। इस चीज को ध्यान रखना। सेवेंटी थर्ड यानी ग्यारहवीं अनुसूची जो किससे रिलेटेड है, पंचायत से रिलेटेड है। लेकिन वहीं अगर आपसे पूछे 74 जो अमेंडमेंट हुआ था जो बारहवीं अनुसूची से रिलेटेड है, उसके अंदर क्या है, उसके अंदर नगर परिषद, नगर निगम यहाँ पर यानी शहरी क्षेत्र की स्थानीय स्वशासन संस्थाओं को कार्य करने के लिए यहाँ पर अठारह विषय प्रदान किए गए हैं। ओके, ग्यारहवीं अनुसूची किससे रिलेटेड होगी? पंचायत से। बारहवीं किससे होगी? नगर परिषद से। क्लियर यहाँ पे? तो ये होती है हमारे सामने पूरी की पूरी बारह अनुसूची। फिर से बता देता हूँ कि जो आपको पीडीएफ है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। पिछली वाली वीडियोस भी आप देख सकते हैं, अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा जो मैंने समझाया है बारह अनुसूची। इससे पहले जो हमने डिस्कस किया था प्रस्तावना, वो भी आप लोगों को अच्छे से पसंद आ गया होगा, मतलब आपको समझ में आया होगा। अब समझ में आया है तो थोड़ा बहुत हमारे ऊपर भी प्यार बरसा दो। कैसे कर सकते हो? अरे लाइक करो, बिल्कुल कोई पैसा थोड़ा ना लगना है। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, वो लाल वाला बटन है ना जिसका ऐसा ऐसा कलर है, उसका रंग ना फीका कर दो यार, ठीक है। सब्सक्राइब करो और ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर सकते हो चैनल को भी एज वेल एज वीडियो को भी। फिर से पीडीएफ जो आप लोगों को मैंने बता दी है, टेलीग्राम का एक लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर वहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। सारी पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें आपको वहाँ पर प्रोवाइड करवाई जा रही हैं। तो बस आज के लिए इतना था, बहुत जल्द अगले टॉपिक के साथ मिलते हैं। Thank you.